किसान साथियों नमस्कार, आप सबका हार्दिक स्वागत है अमेजिंग किसान के यूट्यूब चैनल में। पिछली वीडियो में मैंने बताया था कि आने वाली वीडियो में मैं आपको बायो कंट्रोल एजेंट के बारे में बताऊंगा। आप सब जानते हैं इस पर मैं बायो कंट्रोल एजेंट क्या होते हैं, उनको किन किन को हम मिक्स कर सकते हैं, किन का प्रयोग हम ज़मीन में करते हैं और किन का प्रयोग हम स्प्रे में कर सकते हैं, ये सब मैं पहले ही बता चुका हूँ। मैंने एक वीडियो में यह भी बताया था कि किस बायो कंट्रोल एजेंट को हमें किस पेस्टिसाइड या इंसेक्टिसाइड के साथ में मिलाना चाहिए और किसको नहीं मिलाना चाहिए। किसान साथियों, आज मैं आपके सामने एक ऐसा प्रोडक्ट लेकर आया हूं जिसे मैंने एक साल तक खूब अच्छी तरह बायो कंट्रोल एजेंट का अगर हम वर्गीकरण करें तो मुख्यतः उन्हें तीन भागों में हम बांट सकते हैं। एक है जो पेस्ट के लिए, जो फॉइलर स्प्रे में काम आते हैं। दूसरे हैं डिजीज के लिए, जो फंगस और बैक्टीरियल डिजीज होते हैं वो आपके पौधों पर आते हैं, ये भी फॉइलर स्प्रे में काम आते हैं। और तीसरा है रूट केयर, जो जड़ों में जो रोग होता है उसके लिए होता है। बायो कंट्रोल एजेंट हैं जैसे trichoderma है, बवेरिया बसियाना है, सुडोमोनास है, बेसिलस सबटिलिस है, टेरिजियम एनेसेपोली है, इन सब के अलग अलग कार्य हैं। तो क्या ऐसा संभव है कि हम जो विभिन्न प्रकार के पेस्ट आते हैं, इंसेक्ट्स आते हैं आपके पौधों पर, जब पत्तियां हरी होती हैं, नई कोमल पत्तियां आती हैं, क्या हमें एक ही स्प्रे से काम चल जाएगा या हमें सबको मिलाकर करना पड़ेगा? जी हाँ, ये बिल्कुल संभव है। जब मैं इस पर सर्च कर रहा था कि मुझे पता चला कि मुझे कम से कम तीन या चार बायो कंट्रोल एजेंट का प्रयोग करना पड़ेगा। ये बायो कंट्रोल एजेंट हम क्यों प्रयोग करते हैं? क्या ये जैविक है? क्या ये केमिकल है? जी नहीं, ये पूर्णतया जैविक है। और आप जितने भी, चाहे वो प्राकृतिक खेती वाले हो चाहे वो जैविक खेती वाले हो, सब इनका प्रयोग करते हैं और जैविक खेती में इनका प्रयोग को सही पाया गया है। क्योंकि इनमें कोई भी केमिकल नहीं होता है। जितने भी ये बैक्टीरिया और या फंगस जो भी इनमें है वो सब हम प्रकृति से लाते हैं और उसको मल्टीप्लाई कर हम उत्पाद में इसको बाज़ार में उपलब्ध कराते हैं किसानों को। तो किसान साथियों, ढूंढता हुआ मैं पहुंचा। एक मैंने शायद पहले बताया था, doctor Rajan laboratories. Doctor Rajan laboratories की जब मैं वेबसाइट पर गया तो मुझे आ, समझ में आया कि ये लोग बायो एजेंट्स पर अधिकतर काम करते हैं। मैंने उनसे एक दो प्रोडक्ट के बारे में अपनी शंकाएं पूछी। डॉक्टर राजन ने मुझे तुरंत उत्तर दिया और ये लेबोरेटरी चेन्नई में है।
मैंने एक ये भी सोचा है कि एक बार मैं जाकर उनसे उनका इंटरव्यू भी लूँगा और इस पर विस्तार से चर्चा करूँगा, जिसके लिए वो सहर्ष तैयार हो गए। अब मैंने क्या प्रोडक्ट मंगाए हैं ये आप देखिए। किसान साथियों, ये डॉक्टर राजन लेबोरेटरी का प्रचार नहीं है। मैंने ये प्रोडक्ट पैसे और कुरियर का खर्चा देकर मंगाए हैं, सिर्फ इसलिए कि क्या इनके प्रयोग से मेरे पौधों में पेस्ट और जो डिजीज़ है वो नहीं आएंगे। क्योंकि जितने भी जैविक उत्पाद हैं वो प्रिवेंटिव होते हैं, उनका हमें पहले से प्रयोग करना पड़ता है। आज मैं इसका प्रयोग अपने खेत में करने जा रहा हूं, जो मेरे छोटे पौधे हैं जिन पर हरी हरी कोमल पत्ती आई है उन पर करने जा रहा हूं। आइए देखते हैं डॉक्टर राजन लेबोरेटरी से क्या। ये देखिए, ये एक पैकेट आया है, आपके सामने है, अमेजिंग किसान, बडुली चौराहा, S H fifty nine, Kota, Saharanpur, और ये फ़ोन नंबर है हमारे। From doctor Rajan laboratory, Chennai Bangalore highway. ये देखिए, इसमें बहुत सारे प्रोडक्ट हैं और ये पहला प्रोडक्ट है बायोफोलियर केयर, यानी four paste, manufacture by doctor Rajan laboratory. इसकी जो कीमत है लगभग 500-550 रुपये है, प्लस जीएसटी आता है। इसका प्रयोग इस समय जब लगता है, आपको एक बात बहुत ध्यान रखनी चाहिए, एक दो वर्षों तक ये ध्यान रखिए कि आपके पौधों में कीट कब आते हैं, तो उसका थोड़ा ध्यान कर लीजिए और उससे 15 से 1 महीने पहले इनका स्प्रे करिए। ये क्या होते हैं, ये पौधों के पत्तों पर कॉलोनी बना लेते हैं और जो हानिकारक कीट आते हैं अगर वो इनको खाएंगे तो ये उन्हें संक्रमित कर देंगे और उनकी मृत्यु हो जाएगी। तो ये बायोफोलियर केयर है, जो जितने भी तरह के पेस्ट हैं इसमें क्या है मैं आपको ये बताता हूँ। थुरुनजेनेसिस, ये विभिन्न प्रकार के पेस्ट को समाप्त करता है। इसमें है बवेरिया बसियाना, इसमें है मेटारिजियम अनेसेपोली, इसमें है वर्टिसिलियम लेकानी और इसमें है पेसिलोमाइसिस फ्लोरोसेंस। अब इन पांचों जो बायो एजेंट हैं इनसे आप देखिए कितने प्रकार के पेस्ट कंट्रोल होंगे आपके। उन्होंने लोग अलग-अलग ना खरीदें, और उनको जो मिलाने की क्रिया है उसमें ना पड़े तो ये लिक्विड लीजिए। इसका पाउडर भी आता है, पाउडर थोड़ा सस्ता है, लेकिन मैंने लिक्विड बनाया मंगाया है चूँकि मुझे स्प्रे के लिए करना है। यह एक दूसरा मिक्सचर है बायो एजेंट्स का ही, जो डिजीज़ के लिए है, यानी जो बीमारियां आती हैं, इसका इस्तेमाल भी आप स्प्रे के लिए करते हैं। इसमें है बेसिलस सबटिलिस, इसमें है एम्पिलोमाइसिस, इसमें है सूडोमोनास फ्लोरोसेंस, इसमें है स्ट्रेप्टोमाइसिन, और इस ये चारों चीज़ों को मिलाकर ये आपका जो है डिजीज़ के लिए बना है। अभी हमारे पौधे में कोई डिजीज़ नहीं है। पहले हम आपको मैंने बताया था जो हर्बल पेस्टिसाइड का था, करीब 10 दिन पहले एक एरिया में मैंने जो एक खेत है मेरा, उसमें मैंने उसका स्प्रे किया था, और आज मैं कर रहा हूँ इसका जो पेस्ट है इसका स्प्रे कर रहा हूँ। इसकी मात्रा कितनी होगी? इसकी मात्रा होगी 5 एम एल पर लीटर।
किसान साथियों
ये मेरी 20 लीटर की टंकी है, तो मुझे 20 गुना 5 एम एल यानी 100 एम एल इस एक टैंक में डालना है और अपने पौधों पर स्प्रे करना है। आइए इसको करते हैं शुरू, और जो इसके रिजल्ट होंगे एक महीने बाद, दो महीने बाद, मैं फिर आप लोगों को बताऊंगा।
साथियों
एक ये है बायो रूट केयर। ये बायो रूट केयर क्या है? जितने भी जड़ गलन से संबंधित रोग होते हैं, चाहे वो फाइटोपथोरा हो, जड़ गलन हो, या आपका उसमें निमाटोड हो, इस प्रकार के सभी जो बीमारियां हैं उनको ये केयर करता है। ध्यान ये रखना है आपको, जो पिछले वर्ष का मेरा अध्ययन है या एक्सपीरियंस है, कि इसका प्रयोग आप फरवरी के पहले हफ्ते में ही करें उसकी पौधों की जड़ों में। ये ड्रिंचिंग होगा इसका, इसका आप इसे ड्रिप से भी दे सकते हैं, आप इसकी ड्रिंचिंग भी कर सकते हैं। एक आप इसे बरसात शुरू होने से पहले करिए और एक सर्दी शुरू होने से पहले करिए, 3 बार करिए। आपके पौधों में मुझे पूरी उम्मीद है कि इससे कोई नुकसान नहीं होगा। किसान साथियों, अब हम शुरू करते हैं कि हमने किस प्रकार ये मेरा इसको नापने का जो मेजरमेंट है उसका कप है, इसमें 25 एम एल यहाँ तक आएगा, तो हम इसे 4 बार लेंगे। ये देखिए, 1 2, इसे अच्छी तरह पहले हिला लीजिए, 3 4। अब हम इसे इस टंकी में डालेंगे। ले भाई, अब पानी मेरे 60 पेड़ हैं इस खेत में, इसे मैंने इस वर्ष से पूर्णतः जैविक करने का निश्चय किया है और उसमें कार्य भी शुरू कर दिया है।
यह जो
मैंने इसमें पहली बार शुरू में फरवरी के उसमें मैंने इसमें वर्मी कंपोस्ट लगाया था और अब मैं इस पर जो पत्तियों का रस है एक बार उसका स्प्रे करा चुका हूँ, दो बार स्लरी का स्प्रे करा चुका हूँ और आज मैं इस पर ये जो बायो केयर है फॉर पेस्ट है उसका स्प्रे करा रहा हूँ, ताकि जो भी कोई कीट अगर आएगा तो उसकी पहले से ही रोकथाम हो जाए और वो ना आने पाए और पत्तियाँ अच्छी तरह बढ़ती रहें। इसमें कुछ पौधे मेरे ये भी हैं जिन पर मैं फल ले रहा हूँ, बीस ही पौधे थे, इन पर मैं बरसात की फसल भी लूँगा और सर्दियों की फसल भी लूँगा। अभी देखिए कोमल कोमल पत्ते निकले हैं, लेकिन इन पर चूँकि मैंने जो मेरा हर्बल पेस्टिसाइड मैंने बनाया था पत्तियों का रस, उसका स्प्रे कर चुके हैं, लेकिन इन पर अभी कोई भी कहीं कोई कीट नज़र नहीं आ।
किसान साथियों
जब मैं इसका स्प्रे करूँगा तो ये जो इसके अंदर Biocontrol agents हैं ये अपनी कॉलोनी बनाएंगे पत्तों पर और उस पर इतना फैल जाएंगे कि जो भी कीट आएंगे अगर वो पत्तों को खाने की कोशिश करेंगे या उन पर जैसे ही बैठेंगे तो वो संक्रमित होंगे और उनकी मृत्यु हो जाएगी। ये आपके पौधों को सुरक्षा करते हैं। ध्यान रखिए, अगर आप बीमारी आने के बाद करेंगे तो चूँकि कॉलोनी बनाने में थोड़ा समय लगता है इनको, तो आपको कुछ ना कुछ नुकसान थोड़ा सा हो चुका होगा, क्योंकि इसका असर लगभग एक सप्ताह के बाद अच्छी तरह थी।
साथियों ये आता है।
मेरी प्रस्तुति जो स्प्रे के लिए बायो कंट्रोल एजेंट आते हैं उनके लिए, जिससे आपके पौधों के जो नए नए पत्ते होते हैं उनकी सुरक्षा हो सके। इसी के साथ विदा लेता हूं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।